हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? कैसा है आपका tinnitus? मेरा तो ठीक है, मैनेजेबल है, मैनेज कर लेता हूँ। आप बताओ आप लोगों का कैसा है? इससे पहले भी दो वीडियो अपलोड किए थे, बहुत अच्छा लोगों का रिस्पांस आया, बहुत सारे लोगों ने मुझे कॉल भी किया है और मैंने जो उनसे हेल्प हो सकती थी मैंने उनकी वो हेल्प की भी है। आपको अच्छा लगता है जो मैं आपको जो भी स्टडी करके लाता हूँ या जो भी मैं आपको tinnitus के बारे में बताता हूँ, आप लाइक करो, शेयर करो। शेयर करोगे किसी का भला हो जाएगा, किसको पता लग जाएगा, क्योंकि जनरली इंडिया में लोगों को बहुत ज़्यादा tinnitus के बारे में पता नहीं है। क्योंकि मैं सफ़रर हूँ, मैं सफ़र करता हूँ, इसलिए मुझे इसके बारे में नॉलेज है। आज एक तीसरा टॉपिक आपके लिए लेके आया हूँ जिसे कहते हैं हम ट्रिगर कह लो या tinnitus spike. मतलब आपकी एक बेसलाइन है, आप, आप रोज़ एक 400 की फ्रिक्वेंसी पे आपकी आवाज़ आती है, जब वो 800 पे चली जाती है या 8000 पे चली जाती है, जिसे हम ट्रिगर कहते हैं। और हो सकता है फ्लक्चुएट करती है, मतलब कम हो गई, ज़्यादा हो गई, कभी बहुत ज़्यादा हो गई। हो सकता है तीन मिनट के लिए हो, हो सकता है तीन घंटे के लिए हो, हो सकता है तीन दिन के लिए हो। एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि लोग कहते हैं कि भैया मेरा tinnitus छः साल से है, मेरा tinnitus दो साल से है, मैं इससे सफ़र कर रहा हूँ। ऑप्शन है कोई आपके पास? कोई ऑप्शन है तो बताओ। सारे ऑप्शन कर लिए ना आपने, तो क्यों आप अपने माइंड को नहीं इतना हैबिचुएट कर लेते कि आपका माइंड उसे एक्सेप्ट कर ले कि हाँ मुझे आवाज़ आती है, मतलब मुझे भी अभी भी आ रही है, मेरे को हार्डली बॉदर। इस, इस पूरे वर्ल्ड के पंद्रह परसेंट लोगों को tinnitus है। अब आप सोच लो, आप अकेले थोड़ी हो या मैं अकेला थोड़ी हूँ, मेरे जैसे आप जैसे बहुत सारे लोग हैं। मतलब आपको ये आदत डालनी पड़ेगी पहले तो। आपकी ये परछाई है, क्या आप बिना परछाई के चल सकते हो? चलते हो ना अपनी परछाई के साथ, इसमें क्या दिक्कत है फिर? एंजॉय करो यार, ठीक है। मतलब ये बड़ी कॉमन है, सबके लिए कॉमन है जो भी tinnitus का पेशेंट है, चाहे मेरे लिए हो आप हो। फ्लक्चुएशन या ट्रिगर क्यों आते हैं? दस सेकंड के लिए हो सकता है, दस मिनट के लिए हो सकता है, दस घंटे के लिए हो सकता है, दो से तीन दिन के लिए होता है। जैसे मेरे को जनरली आज की डेट में या तो एक दिन होगा या दो दिन होगा, अदरवाइज दस दिन मेरे को बहुत रिलैक्स रहता है। अच्छा, इसके फैक्टर क्या हो सकते हैं, मतलब क्यों होता है ये ट्रिगर? देखो जनरली किसी डॉक्टर के पास ना इसका एक आंसर नहीं है। मतलब आप जाओ, आप बताओ उनको कि डॉक्टर साहब मेरे को ट्रिगर हो गया, मैं क्या करूं, उसका आंसर नहीं है उसके पास। लेकिन कुछ स्टडीज़ जो कहती हैं ना, वो मैं आपको आज बता देता हूँ कि स्टडीज़ क्या कहती हैं और क्या क्या पॉसिबिलिटी है इस ट्रिगर की। अच्छा, पहली होती है लैक ऑफ स्टिमुलेशन। मतलब आप अगर अकेले रूम में, जैसे मैं इस वक्त इस अकेले रूम में हूँ, कुछ भी नहीं है, पंखा बंद है, एसी बंद है, तो अगर आप अकेले रूम में बैठोगे तो आपको नॉर्मल से वैसे भी आवाज़ ज़्यादा ही लगेगी।
ठीक है, ये जब भी आप अकेले रूम में या कहीं पे बैठते हो। कभी आपको दूसरा होता है increase of stress, increase of anxiety. Stress कैसा? इमोशनल स्ट्रेस, नौकरी का स्ट्रेस, पैसे का स्ट्रेस, रिलेशनशिप का, इमोशनल एंग्जाइटी, ये एक चीज़ें हैं जो आपको ट्रिगर कर देती हैं। कभी घर में कोई लड़ाई हो गई, फैमिली से हो गई, गर्लफ्रेंड से हो गई, आपका स्ट्रेस लेवल हाई हो जाएगा, एंग्जाइटी होगी। ये एक और रीज़न है जिससे आपका tinnitus जो है spike हो जाता है। दूसरा है स्लीप। मतलब अगर आप tinnitus आप सफ़र कर रहे हो तो आपको स्लीप होनी ना बहुत ज़रूरी है। मतलब सात घंटे की स्लीप लो, अच्छी तरह लिखो, और स्लीप आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी स्लीप डिस्टर्ब है तो आपका tinnitus ट्रिगर करेगा ही करेगा। जैसे मैं साढ़े नौ या दस बजे सोता हूँ, जनरली मैं बारह एक बजे फिर उठता हूँ, तो मेरा tinnitus की आवाज़ थोड़ी सी नॉर्मल होती है। लेकिन जब मैं पाँच बजे सुबह उठता हूँ तो ये पीक पे होती है, मतलब यहाँ पे। क्यों? शुरू शुरू में मेरे को बड़ी दिक्कत होती थी यार कि क्या करूँ यार, इस आवाज़ का करूँ क्या। बहुत ट्राई किया, कान मसला मसाज किया, भाई इस related to central nervous system, यहाँ मेरी कोई नस नहीं दबी हुई, मतलब आप रगड़ने से नस थोड़ी ठीक कर लोगे। अरे किडनी में कोई दर्द है तो किडनी का इलाज चाहिए ना, यहाँ दिक्कत है ना सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, इलाज वहाँ का कराना। ये मेरे को नहीं लगता कि ये जो लोग रगड़ के मसाज बताते हैं कि tinnitus में ठीक कर दूंगा, मुझे नहीं लगता कि इससे कुछ हो सकता है। दूसरा होता है लाउड नॉइज़, डीजे, मंदिर का लाउड स्पीकर, मस्जिद का लाउड स्पीकर, हॉर्न, इन चीज़ इन चीज़ों से बचो, ये भी आपको ट्रिगर कर देता है। मैं जैसे जनरली बाहर जाता हूँ तो जनरली मैं ईयरबड्स लगा लेता हूँ कानों में उतनी देर के लिए जितनी देर मैं ट्रैफिक में होता हूँ। बाइक वाला गया से गया, ती बहुत तेज हॉर्न, मेरे को तुरंत ही एकदम spike कर जाता है कभी कभी। जनरली वैसे प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन स्टिल कोई आप हाईवे पे जा रहे हो, कोई ट्रक वाला निकल गया, कोई हॉर्न मार गया, अगर लाउड न्यूज़ के पास गए, किसी पार्टी में चले गए, किसी सराउंडिंग साउंड चले गए जहाँ पे डीजे चल रहा है, तो आपका ये ट्रिगर होना लाजमी है, हंड्रेड परसेंट होएगा ही होएगा। ये कुछ चीज़ें हैं जो मैंने नोट की हैं जो आपको ट्रिगर करती हैं। फिर है आपकी मेमोरीज़। आराम से मैं लेटा हूँ, अचानक मुझे कुछ ऐसी मेमोरीज याद आ जाती हैं जो घर में किसी फैमिली मेम्बर की डेथ हो गई हो, कोई कोई ऐसी चीज़ हुई, किसी ने धोखा दे दी हो, कोई रिलेशनशिप में कुछ ऐसा हो गया हो, तो जब आपका दिमाग जो है ना वो उस मेमोरी में चला जाएगा तो भी मेरे को ट्रिगर होने लग जाता है और मेरा ये spike रेट बढ़ जाता है। इन चीज़ों को आपने अवॉइड करना है।
अब आप इसके ऊपर काम कैसे कर सकते हो? आइडेंटिफाई करो कि ट्रिगर होता क्यों है, मतलब मेरे को spike आती क्यों है, किसी खाने की वजह से, कोई इमोशनल स्ट्रेस, स्लीप, कोई स्टिमुलेशन, या मैं अकेला रहता हूँ, क्या चीज़ है जिससे मेरे को spike आ जाती है, आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई करो इसको। एंग्जाइटी और स्ट्रेस मैनेजमेंट करो। ये कुछ चीज़ें हैं जो आप, आप अपने ट्रिगर को ना बचा सकते हो। मतलब आप, आप पता लग जाएगा कि आपका ट्रिगर क्यों हो रहा है। और जब ट्रिगर होता है तो आप कर क्या सकते हो? फर्स्ट ऑफ ऑल मैं हमेशा अपने वीडियो में कहता हूँ कि बी पॉजिटिव। सारी दुनिया जान के ट्राई कर लिया, ई एन टी, ऑडियोलॉजिस्ट, उपाय है कोई? कहाँ है उपाय? आपके अंदर, यहाँ। खुद से लड़ोगे तो जीत जाओगे, डॉक्टर कुछ नहीं कर सकता। डॉक्टर जितना कर सकता कर लिया, जो छः साल से बीमार है क्या कर लिया उसके लिए? आप अपने आप से लड़ो ना, अपनी will power इतनी स्ट्रांग करो कि आप सोचो कि नहीं यार मैं लड़ूंगा, मुझे लड़ना है, ये tinnitus मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लोगों के बीच में रहो, दोस्तों फैमिली के बीच में, जब आप उनसे गेट टुगेदर करोगे, आपको मान लो ट्रिगर आ गया, आप लोगों के बीच में रहो, फैमिली से बात करो, दोस्तों से बात करो, किसी दोस्त को फ़ोन कर लिया, तो आपका ट्रिगर उस टाइम के लिए ख़त्म हो जाएगा। आपको नहीं महसूस होने देगा कि आपको कोई ट्रिगर चल रहा है। अकेले कमरे में बैठे हो, म्यूज़िक लगा लो, कोई कॉमेडी शो, शो देख लो, कोई मूवी देख लो, कोई ऐसी चीज़ चला लो जिसका आपका माइंड डाइवर्ट हो जाए। तो आपका रोल क्या है इसमें कि आपको अपना माइंड डाइवर्ट करना है। साउंड थेरेपी ले लो। जनरली देखो, मैं, मेरे पास ये हेडफोन्स हैं नॉइज़ कैंसिलेशन वाले। जब भी मुझे ट्रिगर आता है तो मैं इनको कानों में लगा के वाइट नॉइज़ या पिंक नॉइज़ गूगल से जाके या प्ले स्टोर से जाके कहीं से भी उसको सुनता हूँ। जब बस सुनता हूँ, साउंड थेरेपी लेता हूँ, मेरे को रिलैक्स मिल जाता है। अच्छा, आईफोन में ये इनबिल्ड आती है, अगर आपके पास आप आईफोन यूज़र हो तो आप देख लेना उसके अंदर इनबिल्ड भी आपको मास्किंग की साउंड्स मिल जाएगी। अपने आप को मनाओ कि अगर आज spike ज़्यादा है तो ये वहीं चली जाएगी जहाँ ये कम थी। अपने आप को मनाओ, आप अपनी will power को जगाओ, अपने अंदर के इंसान को जगाओ कि आपको इसके साथ जीना ही है। एक्सेप्ट करो इसे कि हाँ मुझे tinnitus है, बीस दिन बहुत परेशान था। जब मेरे सारे क्वेश्चन ख़त्म हो गए ना, मतलब मेरे पास सर्च करने के लिए कुछ नहीं लगा, तो मेरे दिमाग ने एक्सेप्ट कर लिया इसे, हाँ यार है यार ना tinnitus, क्या हो गया फिर, हाथ सलामत है, टांग सलामत है, नौकरी करता हूँ, काम करता हूँ यार, सब कुछ। अगर एक आवाज़ ज़्यादा आ रही है तो मैं इसके लिए अपनी ज़िंदगी थोड़ी ख़राब कर देता हूँ। ऐसे भी लोग हैं जो लाइलाज बीमारियों से जूझ रहे हैं। तुम और मैं कोई पहले थोड़ी है जिसके दो हाथ नहीं, जिसकी दो आँखें नहीं, जिसकी दो टांग नहीं है, चल रहे हैं यार वो भी।
तो हमें तो सिर्फ आवाज़ थोड़ी सी ज़्यादा ही सुनाई दे रही है, ठीक है, इरिटेट करती है, अपने दिमाग को करो ना आप, आप अपने दिमाग को ऐसा ट्रेन करो, आप इसे एक्सेप्ट करो कि हाँ आपकी दिक्कत ये है कि आपने अभी तक इसको ट्रेन नहीं किया। आप जब भी आपको ट्रिगर होती है आप उठा के गूगल पे लग जाते हो कि ट्रिगर के ऑप्शन मुझे बता दिए जाएं, क्यों मेरे को ट्रिगर होता है। मैं बता चुका हूँ, इससे ज़्यादा ऑप्शन और कुछ है नहीं किसी के पास, यही है, यही है ट्रिगर क्यों होते हैं। इन्हीं पे काम करो ना यार, आप खुद खुद आप अपने डॉक्टर बनो, आप खुद देखो ट्रिगर क्यों आते हैं। कोई कुछ मैंने कोई स्ट्रेस ले लिया, क्या मुझे कोई एंग्जाइटी हुई, क्या मैं रात को सोया था, क्या मैंने कॉफ़ी पी ली, क्या मैंने कुछ ऐसा खा लिया, या मैंने कोई ऐसा मुझे इमोशनल स्ट्रेस या ट्रॉमा आ गया, मेरा ट्रिगर हो गया। मुझे भी आते हैं, मुझे अभी भी है, लेकिन आप देखो ना, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, मेरे को हार्डली मदर मतलब मेरे को नहीं पता लगता, दस दिन तक मेरे को पता नहीं चलता कि मेरे को tinnitus है। हाँ, ग्यारहवें और बारहवें दिन में कभी-कभी मेरे को एक दिन ही ट्रिगर कर जाता है, लेकिन इट्स मैनेजेबल, क्योंकि मैं अपने दिमाग को में ये चीज़ बिठा चुका हूँ कि मेरा tinnitus ऑलरेडी ठीक हो चुका है। ऐसे आपने अफर्मेशंस करने हैं कि हाँ ये tinnitus ठीक हो चुका है यार। और अगर दिक्कत होती है, यू स्टार्ट राइटिंग, आप लिखो इसे, अफर्मेशंस लिखो कि मेरा tinnitus ठीक हो गया है, मेरा tinnitus ठीक हो गया। You will feel relax. इस दिमाग को जितनी पॉजिटिविटी दोगे उतने आप पॉजिटिविटी बनोगे। अगर इसको नेगेटिविटी दोगे तो ये नेगेटिविटी ही सोचेगा। जितना पॉजिटिव सोच सकते हो इसके लिए, जितना लड़ सकते हो लड़ो। आपकी लड़ाई खुद आपने लड़नी है। आपको मैंने पहले भी वीडियो में कहा है, आपको सिर्फ फैमिली सपोर्ट करेगी, फाइटर आप ही हो, लड़ना आप ही को है। आपको कोई ये नहीं यूँ मसाज कर ली, यूँ मसाज कर ली, आप ट्राई कर लो यार। अगर आपको लगता है आपको इस मसाज से रिलीफ मिल जाएगा तो आप करके देखो। काम आपको अपने ऊपर करना है, अपने ऊपर करो, सेल्फ लव करो, काम अपने ऊपर करो, चीज़ वो करो जो आपने आज तक नहीं की। एक्सरसाइज नहीं करते थे एक्सरसाइज करो, स्ट्रेस लेते थे मत करो, ये खाते थे इसको छोड़ो, अगर कोई अल्कोहल या सिगरेट पीते थे उसको छोड़ो। आप ये ट्राई करो जो आपने आज तक नहीं की इसके लिए। सिर्फ यही नहीं गूगल में सर्च कर लिया tinnitus के तरीके बताए जाएं, tinnitus की रिलीफ मिली जाए। भाई होती तो छः साल में कर लिया होता ना, दो साल में मिल गई होती ना दवाएं। अमेरिका के पास नहीं है, आपके पास क्या है? विल पावर, आपके अंदर का इंसान वही है जो आपको इससे बचा सकता है। और आपने दुनिया भर की ई एन टी ऑडियोलॉजिस्ट को दिखा दिया ना, दुनिया भर की दवाइयाँ ले ली ना, हो ना परेशान। मेरे शक्ल पे लगता है कि मैं परेशान हूँ। I don't care any more actually, प्रभाव नहीं पड़ता मेरे को, क्योंकि मैं अपने दिमाग को ये कर चुका हूँ कि ये tinnitus मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। यही मैं आपके लिए भी कह रहा हूँ, बी पॉजिटिव, Be positive, be positive. Video अच्छा लगेगा आप इसे शेयर करो, लाइक करो। कुछ भी और पूछना है इसके बारे में कमेंट कर देना। टेलीग्राम का एक चैनल भी है, वो भी मैं लिंक में छोड़ दूंगा, आप उसे ज्वाइन कर लो। जो पूछना है पूछो ना यार, जो हेल्प कर सकूँ करूँगा ना। यहाँ आप लोगों की सेवा के लिए हूँ। मुझे पता है क्या है ये, मैं उससे बाहर आया हूँ और आप सब लोगों को उससे बाहर निकालूंगा और आप निकलोगे। Okay, best of luck.